Hello everyone, welcome to Vivekananda Agriculture Academy. आज के इस वीडियो में बात करेंगे BCECE result 2022 के बारे में और इसके counseling process के बारे में। कितना टाइम लगता है रिजल्ट आने के बाद काउंसलिंग में और टोटल काउंसलिंग में कितना टाइम चला जाता है। ठीक, हाल ही में अभी आपका ICAR एग्जाम भी बाकी है और मुझे लगता है कुछ लोग CUET एग्जाम दे चुके होंगे, किसी किसी विद्यार्थी का CUET एग्जाम अभी बाकी होगा तो वो लोग उस पर भी फोकस कर रहे होंगे। ठीक, काफ़ी लोग आप लोग कमेंट कर रहे थे बहुत दिनों से, तो इस वीडियो में आज हम बात करते हैं आपके रिजल्ट के बारे में। BCECE का जो एग्ज़ाम हुआ था 2022 का, वो हुआ था 24 और 25 जुलाई में, दो दिन एग्ज़ाम जो शिफ्ट हुआ था। PCM PCB का एग्ज़ाम 24 जुलाई में हुआ था और एग्रीकल्चर वाले विद्यार्थी PCA, एमबीए और ACB Group वाले विद्यार्थी का जो है रिजल्ट, वो एग्ज़ाम आपका 25 जुलाई में कंडक्ट हुआ था। ठीक, रिजल्ट आने में एग्ज़ाम होने से कम से कम एक मंथ का लग वक्त लग जाता है रिजल्ट आने में। काफ़ी लोग मैं देख रहा था बोल रहे दस दिन रिजल्ट आ जाता है, पंद्रह दिन रिजल्ट आ, आ, आ जाता है। तो अलग अलग लोगों की अपनी अपनी अवधारणाएं हैं। तो मुझे लगता है जो रिजल्ट अभी तक रहा है पुराना डेटा, उसके अनुसार जो है कम से कम एग्ज़ाम होने के बाद तीस दिन यानी कि वन मंथ लग जाता है आपके रिजल्ट आने में, एक मंथ का टाइम लगता है। तो मैं समझता हूँ आपका रिजल्ट जो आएगा वो 30 अगस्त के पहले रिजल्ट आपका आ जाएगा। 30 अगस्त के पहले आपका रिजल्ट जो है वो आपका डिक्लेयर हो जाएगा। ठीक, ये तो बात होगी रिजल्ट को लेकर के। और जब भी रिजल्ट आता है, मैं एक बार और बता दे रहा हूँ, जब भी आपके यहाँ पर रिजल्ट आता है, हालांकि रिजल्ट मैं दो साल से देख रहा हूँ BCECE का चेंज हो रहा है। चेंज मतलब यहाँ कुछ ऐसा है कि मैं अगर बात करूँ 2020 के बारे में, तो 2020 में जब रिजल्ट आया था तो उसमें आपके मार्क्स आए थे, यानी नंबर आते हैं और मार्क्स के बेस पर ही आपकी रैंक बनी थी। हालांकि जो सिलेक्शन जो आपका काउंसलिंग डिपेंड करता है वो आपका रैंक पर डिपेंड करता है, रैंक से काउंसलिंग बनती है, काउंसलिंग होती है। लेकिन 2000 में अगर 21 की बात करूं, 2021 में, तो यहाँ पर आपके मार्क्स नहीं आए थे, केवल यहाँ पर आपकी रैंक आई थी। क्या आई थी? केवल आपकी रैंक, और रैंक के बेस पर ही उन्होंने काउंसलिंग पूरी करा दी, काउंसलिंग हो गई और स्टूडेंट्स अलग अलग कॉलेज यूनिवर्सिटी में आज पढ़ भी रहे हैं। अगर यहाँ पर मार्क्स नहीं आते हैं तो ये विद्यार्थी कंफ्यूजन होती है कि हमारे पता नहीं कितने क्वेश्चन गलत हुए, कितने क्वेश्चन सही हुए। अभी कुछ लोग बोले सर हमारे 550 आ रहे हैं, कुछ लोग हमारे बोल रहे हैं सर 600 आ रहे हैं, कोई बोल रहा है हमारे सर 700 आ रहे हैं। तो हम ये तब पता कर पाएंगे जब हमारे रिजल्ट में आपके मार्क्स भी आएंगे। हो सकता है इस बार जहाँ जहाँ तक चूँकि हो सकता है उन्होंने कोरोना की वजह से जो है मार्क्स नहीं दे पाए, जल्दी उनकी रैंक बना दी, ऐसा हो सकता है, ठीक है। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं, मुझे लग रहा है इस बार आपके जो है मार्क्स भी आएंगे और मार्क्स आएंगे पता चल जाएगा, और इसी बेस पर आपकी जो है रैंक बनेगी और पूरी पूरी प्रक्रिया डिपेंड करती है आपके रैंक पर। ठीक, अगर मार्क्स आ जाते हैं पता चल जाता है कि हमने कितने क्वेश्चन किए हैं, कितने गलत हुए, क्या है, ठीक है, पूरा डिटेल हम लोग समझ समझ सकते हैं। ये तो बात होगी मोटी मोटी मुद्दे में रिजल्ट के बारे में। अब थोड़ी सी हम बात करते हैं आपके counseling process के बारे में। देखिए counseling process क्या है एक्चुअली जो है, काउंसलिंग प्रोसेस हमने ये भी देखा है कि रिजल्ट आने के बाद कम से कम एक मंथ का टाइम लग जाता है काउंसलिंग शुरू होने में, एक मंथ का टाइम। जैसे मैं पिछली बार बात करूं तो पिछले बार रिजल्ट आया था करीब दो अक्टूबर में और काउंसलिंग शुरू हुई थी करीब जो है शायद दो नवंबर के आसपास काउंसलिंग शुरू हुई, मतलब एक महीने का वक्त लग जाता है आपकी काउंसलिंग होने में। काउंसलिंग काउंसलिंग होने से पहले आप एक बार ये समझ लीजिएगा कि आपको यहाँ पर काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके पास में इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होने चाहिए। Important document, actually video ना बनाने का हमारा एक मेन मुद्दा ये था कि अभी विद्यार्थी एग्जाम दे रहे हैं CUET और कुछ विद्यार्थी ICAR एग्जाम दे रहे हैं, तो अचानक एकदम से उनका फोकस डॉक्यूमेंट चला जाएगा। ठीक है, आप डॉक्यूमेंट के बिल्कुल परेशान मत होइएगा। वीडियो आप देखें, मुझे पता है कुछ सोचेंगे अभी मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है या नहीं है। अगर आपका एग्जाम अभी CUET लगा हुआ है और आपका ICAR एग्जाम बाकी है, ठीक है, हाँ, अगर आपका रिजल्ट आ जाता है और उसी दौरान आपकी तैयारी ICAR चलती रहेगी और उस दौरान आपकी काउंसलिंग भी होती रहेगी तो अलग बात, लेकिन डॉक्यूमेंट लेकर के यहाँ पर कन्फ्यूजन में नहीं होंगे। अभी आप केवल अगर CUET एग्जाम है उस पर फोकस करिए, रिजल्ट आने के बाद करीब देखिए काउंसलिंग में टाइम लगता है, ठीक है, तभी आप इस पर फोकस करें, अभी आप डिस्टर्ब नहीं हो इसके बारे में, ठीक है। तो आपका यहाँ पर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो कौन कौन से लगते हैं वो एक वीडियो हमने बना के दिया है, इसी आपको जो है इसी वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर पूरा दिया है कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। देखिए बार बार डॉक्यूमेंट पर वीडियो बनाने में कोई मतलब नहीं है, मेरा तो फ़ायदा ही है, व्यू भी आएगा, कुछ आप लोग उसमें जो है आ, मतलब ऐड आएगा तो कुछ पैसा भी आएगा, लेकिन मुझे ऐसा काम नहीं करना है। और एक चीज़ ध्यान रखेंगे, अभी हमने हाल ही में कुछ वीडियो देखे थे आपके BCECE लोग बनाते हैं, ठीक है, तो वो बता रहे थे कि आप काउंसलिंग के लिए परेशान मत होइएगा, कितने भी आपके नंबर हो, कितने भी मार्क्स हो, कितने भी रैंक हो, आप अपना मुझे रिजल्ट कार्ड दे दीजिएगा, मैं आप काउंसलिंग करा दूंगा। मैं आपको सही बता दूं, ऑनलाइन काउंसलिंग जो होती है, जानते हो, जो काउंसलिंग होती है आपकी ऑनलाइन होती है। ऑनलाइन काउंसलिंग में किसी भी माइक लाल की ताकत नहीं है कि आपको वो यूनिवर्सिटी दिलवा दे। ऐसा बिहार नहीं, ऐसा हमारे कानपुर में भी होता है। यहाँ भी कई लोग क्या करते हैं, बच्चों के रिजल्ट कार्ड व्हाट्सएप पर मंगा लेते हैं और अगर उनका सिलेक्शन हो जाता है उन्हीं की फ़ोटो छाप के बड़े बड़े जो है लगा देते हैं बोर्ड में, ताकि लोग जाने कि ये सिलेक्शन हमारे हुए हैं। सिलेक्शन दिखाते हैं पीएचडी ग्रुप वाले और एडमिशन ले लेते हैं बायोमैथ ग्रुप वालों का। तो ये बच्चे समझ नहीं पाते हैं कि ऐसा ये ऐसा ये इसमें कौन सा फोटो लगा हुआ है, तो बच्चा वो पीएचडी ग्रुप का सिलेक्टेड है, लेकिन उसमें दिखाते किसको हो, PCM PCB वाले को कि देखो हाँ इतने बच्चे सिलेक्शन हुए। तो मैं आपको सही बता रहा हूँ, ऑनलाइन काउंसलिंग में कभी भी आप किसी पर भरोसा मत करिए। काउंसलिंग के नाम पर किसी को भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मत दीजिएगा, किसी को भी आप एक पैसा मत दीजिएगा, किसी का अपना रिजल्ट कार्ड मत भेजिएगा। ऑनलाइन काउंसलिंग में कोई भी कुछ नहीं कर सकता। अगर ऐसा कुछ कर लेता तो बेसिक एग्जाम छोड़िए, ICAR में बहुत लोग जुगाड़ लगा लेते हैं, ठीक है। ऑनलाइन काउंसलिंग में जो डॉक्यूमेंट आपके अपलोड होते हैं, इसके बाद वहाँ पर जाते हैं जहाँ भी इसका हेड ऑफिस होता है, वहाँ से सब कुछ प्रक्रिया शुरू होती है। तो ऑनलाइन काउंसलिंग में कुछ भी, मैं मानता हूँ जुगाड़ का प्रोसेस हो सकता हो, शायद हो, लेकिन ऐसा नहीं कि हम भी किसी करा दें। कई बार मुझसे लोग बोलते हैं सर आप काउंसलिंग कराते हैं, आप पैसा लेते हैं, नहीं, मैं एक या दो वीडियो आपके बना के दे दूंगा और उसी वीडियो के आधार पर अभी तक बच्चों ने काउंसलिंग कराई है, कोई भी समस्या वहाँ पर नहीं हुई है। ठीक, तो ध्यान रखिएगा अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और आप अपना रिजल्ट कार्ड किसी को शेयर मत करिएगा, कोई मतलब नहीं है। भले ही आप किसी से मत पढ़े हो, कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स अपना खुद से तैयारी कर लेता है, ठीक, और उसे लगता है कि मैं किसी को रिजल्ट कार्ड दे दूंगा, शायद वो कुछ मुझे उसके बदले में पैसा दे देगा। ऐसे कुछ दो चार हज़ार रुपये कुछ होता नहीं है, आपकी इमेज खराब होती है, आपकी सोच खराब होती है। इसलिए अपने करियर पर ध्यान दीजिएगा, आप इस तरीके की हरकत को मत उत्पन्न करिएगा दिमाग में, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हम जब भी काउंसलिंग शुरू होगी तो मैं आपको पूरा अपडेट बता, बता दूंगा, एक या दो वीडियो बना दूंगा, उसमें आपके सारे प्रोसेस आपको पता चल जाएंगे। और आज तक हमने BCECE किसी स्टूडेंट से काउंसलिंग के नाम पर एक भी पैसा नहीं लिया। कई वीडियो हमने अच्छे अच्छे बना के दिए हैं, आप देखिएगा कई सारे व्यूज उसमें आते हैं, ठीक, कई लोग सेलेक्ट हुए हैं। और काउंसलिंग सबसे अच्छा प्रोसेस मैं एक बार बता रहा हूँ, अगर कोई आपका स्टूडेंट विद्यार्थी ऑलरेडी किसी कॉलेज में पढ़ रहा होगा, ठीक, स्टूडेंट्स बहुत सारे ऐसे होते हैं जो आपके ऑलरेडी पढ़ रहे होंगे, ठीक है, जैसे आपके प्रीवियस स्टूडेंट जो भी होंगे, ठीक, किसी भी कॉलेज में आपके पढ़ रहे हैं BCECE एग्जाम में, तो किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में जहाँ भी पढ़ रहे हो आप उनसे एक बार सलाह लीजिए कि भैया हमें काउंसलिंग करानी है, इसमें क्या क्या प्रोसेस, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड होते हैं, क्या क्या इसमें पूरा कंप्लीट प्रोसेस है, तो वो स्टूडेंट्स आपकी पूरी हेल्प कर देगा। और ऐसा नहीं कि आपको स्टूडेंट कॉलेज में पढ़ ना रहा हो, 2020 में स्टूडेंट्स आपके पार्टिसिपेट किए होंगे, आपके गांव मोहल्ले दोस्त रिश्तेदार लोग, ठीक, सेलेक्टेड लोग, यूनिवर्सिटी में कई लोग पढ़ते होंगे, आप उनसे सलाह एक बार ले लीजिए। अगर मुझसे मान लो ठीक है नहीं किसी मिल पाती है तो, लेकिन किसी को पैसा और डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। पिछले बार एक दो गर्ल्स किसी को पैसा दी थी, बाद में वो हालांकि हमसे पढ़ते, लेकिन ये बात उन्होंने मुझे उन्होंने छुपा ली, लेकिन जब बाद में बताऊँ सर मेरे डॉक्यूमेंट फंस गए, उसने पाँच हज़ार रुपये ले लिए, बोला सर पाँच हज़ार रुपये दे दो मैं काउंसलिंग करा दूंगा, और वो मुश्किल में डॉक्यूमेंट उसने दिए फिर वो, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट ले लेते हैं फिर ये क्या करते हैं, नहीं नहीं दस हज़ार रुपये तो तब डॉक्यूमेंट देंगे। तो कई जगह ऐसी घटनाएं होते हो जाती हैं लोकल, इसलिए आप जो है ऐसे घटना मत करिएगा, ठीक है। तो ये रिजल्ट के साथ साथ वीडियो में मेरी एक सलाह भी थी आप सभी के लिए, आप कोई भी स्टूडेंट कभी किसी को डॉक्यूमेंट अपना मत दीजिएगा, कोई मतलब नहीं इसका निकलने वाला होता है, ठीक है, तो ध्यान रखें इस बात का, ठीक। तो ये बात हो गई आपकी रिजल्ट को लेकर के। और मुझे लगता है कि जो विद्यार्थी अभी ICAR एग्जाम दे रहे हैं, जिनका एग्जाम CUET शिफ्ट होकर के 24 से 28 अगस्त अगस्त तक चला गया है, वो लोग केवल अपना उसी एग्जाम पर फोकस करें, CUET पर पूरा पूरा, और आप जो है ICAR एग्जाम पर फोकस करें। क्योंकि होता क्या है, हो सकता है आपकी यहाँ पर रैंक अच्छी उतनी ना बन पाए, आप बिहार में ही सिमट करके रह जाएं। कई विद्यार्थी सोचते हैं सर मैं बिहार से अच्छी यूनिवर्सिटी में जा, जाऊँगा, ICAR में जाऊँगा, तो वहाँ पर आप क्रैक करने के लिए थोड़ी सी मेहनत और ज़रूरत है अभी, ठीक है। अभी आप CUET एग्जाम दिया, हो सकता है दिया हो या आप देंगे, इसके बाद अभी एग्जाम आपने बेसिक एग्जाम दिया, तो मैं समझता हूँ आपका जो सिलेबस है वो आराम से आप 80% सिलेबस आपने कवर किया होगा, उसी सिलेबस थोड़ा अपडेट कर लीजिएगा और अच्छी रैंक के साथ आप ICAR में सिलेक्शन आप पा जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। एक ब्रेक, एक वीडियो बनाना मुझे अभी ICAR के लिए कि how to crack ICAR in one month, बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आई इस वीडियो के लिए, आपको कल जो है वीडियो इसका मिल जाएगा। तब तक के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।